विस्तार विशेष्टम से सवाल करेंगे आपके मुद्दे उठाएंगे और तब तक उठाते रहेंगे जब तक आपके मुद्दों और समस्याओं का हल नहीं हो जाता से और में धडले से रेट का अवैद कारोवार जारी है रेट माफिया निर्मम तरीके से नर्मदा का सीना छलनी कर रहे हैं कई ऐसे घाट हैं जहां दिन रात रेट माफिया की मशीने नदी के बीच से रेट निकाल लही है लेकिन खनिज विवाग की नेजर इन पर नहीं पड़ रही सरयाम NGT के निदेशों की धजियां उड़ाई जा रही है रेत के कारेक कारुवार को लेकर देखिए हमारी ये खास सिपोर्ट ये तस्वीरें सिहोर के भिरूदा की है जहां नर्मदा चीक रही है मदद की गोहाल लगा रही है अपनी आचल को बचाने की कोशिश कर रही है लेकिन खरन माफिया उसके अस्तित्व पर सीधा प्रहार कर रही है नर्मदा के सीने को चीर कर रेत निकाल रही है चाहें इसके लिए नदी के प्राकर्तिक सुरुप को ही तहस नहस क्यों न करना पड़े हर नियम हर काइदे को टाक पर रखकर माफिया अपना कारूबार कर रहे हैं मैं सीहोर जिले के भेरुंदा के सीलखंट इस तिद गहाट पर मौजूद हूँ इस समय और यहां नर्वदा नदी है और यहां से साफ तोर पर रेत माफिया दोआरा नदी के बीच में जाकर अवेद रेत खनन किया जा रहा है जिसे लगतार जेसीवी और पोकलेन की सहायता से यहां रेत माफिया अंजाम दे रहे हैं जेसीवी से रेत खनन, खनन माफिया ने अपने मनसूमों को अंजाम देने के लिए नर्मदा की आचल में बड़ी जेसीवी मशीनों और पोकलेन मशीनों को उतार दिया जिनके जरीए बेतर्तीब तरीके से रेत निकाली जा रही है सेक्डोर टेक्टर ट्रोलियां दोड रही सेक्डोर टेक्टर ट्रोलियां नर्मदा की रेत को निकालने के लिए दोड़ते हुए देख जाते हैं जिनके जरीए नर्मदा की आचल को खाली किया जा रहा है बीच धार से निकाल रहे रेत खरन माफिया के लालच के आगे नर्मदा बेबस नजर आती है माफिया ने नर्मदा की धार को रूख कर रास्ता बना लिया और बीच नदी में जाकर पंडुबी और मशीनों के जरिये नर्मदा की कोक से भी रेथ निकाल रही है मजदूरों की जान जोखे में डालकर बीच नदी से रेत निकाले में माफिया बिलकुल भी नहीं हिचकिचा रहे नर्मदा के सुरूप से खिलवार माफिया ने नर्मदा का सुरूप ही बिगार दिया है नर्मदा के किनारे पर गहरी गहरी खाईयां खोद दी गई हैं जिन से हजारों डंपर रेत माफिया निकाल चुके हैं नर्मदा के हर घाट पर रेत माफिया ऐसे ही कहर बरपा रहे हैं शीलकंट, बाबरी, जाजना, अमा, बढगाओं, चोड़सा खेडी, सद्देव, जहाचपुरा ऐसे कई घाट हैं जहां रेत का वैद खनन धड़ले से जारी है लेकिन ना तो प्रशासन को ये दिखाई देता है और ना ही कोई उसे रोकने वाला क्यों बुलंद हैं रेत माफिया के होसले ये भी जान लीजे रेत माफिया को राजनितिक सानक्षन मिलने का आरूप खनिज विवाग और प्रशासन के मिली भगत लंबे समय से जम्य अधिकारियों से साठगाट के आरूप खनिज विवाग में कई अधिकारी लंबे समय से भी जम्य हुए हैं विस्तार नियूस की टीम जब अधिकारियों के दफ्तर में पहुची तो अधिकारी नदारत मिले और जब फोन पर बात करने की कोशिश की गई तो यहां भी उन्होंने संपर्ब करना जरूरी नहीं समझा फोन विस्यू नहीं किया रेत माफिया का तंत्र काफी मजबूत है बारिश का सीजन आने वाला है नर्मदा का जलिस्तर बढ़ रहा है लहाजा रेत माफिया दोकुनी रफ्तार से रेत निकालने में जुटे हैं रोजाना हजारों डम पर रेत का स्टॉक किया जा रहा है जहां देखो वहां रेत के ठेर दिखाई देते हैं जनता को ये रेत के पहाड नज़र आते हैं लेकिन अधिकारियों को ये दिखाई नहीं देता जो बताता है कि करोणों के खिल में अधिकारियों की भी लागों की हिस्सेदारी है और यही हिस्सेदारी नर्मदा के अस्तित्व को ही खत्रे में डाल रही है सरकार को करणों का चूना लगा रही है और खरन माफिया के होसलों को बुलंद कर रही है अब देखना ये होगा कि सरकार कैसे इन काले कारोवार पर लगाम लगाती है और कैसे नर्मदा की अस्थित्र को बचाती है क्योंकि नर्मदा को बचाना है تو उसे रेत माफिया के चंगुल से मुक्त कराना बेहद जरूरी है सालों से कई होमगाड जीने नगर सेनिक भी कहा जाता है उनको बतोर सेनिक के तोर पर रख रखा है जिनका नियम हर साल में बदलने का रहता है लेकिन सालों से वही नगर सेनिक उस विभाग में कब्ज़ जमाई हुए बेठे हैं सूत्रों के द्वारा एसा भी बताया जाता है कि उनी नगर सेनिकों के कई डंफर और टेक्टर ट्राली चलते हैं जिनसे लगातार रेत का अवेद परिवहन और परिवहन किया जाता है और लगातार एक मोटी कमाई की जाती है देखना होगा आज विस्तार नियुज की या ग्राउंड जीरो के बाद प्रसासन की कितनी आखें खुल पाती है तो देखा आपने कैसे पविट्र नर्मदा नदी के अस्तितु से खिलवार किया जा रहा है अब सवाल उठता है कि आखेर खने जिवाक समेत पूरा सरकारी महकमा क्यों मूख दर्शक बना हुआ है जबकि रेट माफिया नर्मदा नदी के स्वरूप और सरकार को करोण रूपे के राजस का नुकसान रोज पहुँचा रहे हैं इधर गौलियर में भी खनेन माफिया के होसले बेहद बुलंद हैं माइनिंग एरिया शरताबदी पुरम में बड़ी बड़ी ख़दाने अवेद तरीके से खोद दी गई हैं लेकिन शासन पर शासन इनके आगे बेबस नजर आ रहा है कारवाई के नाम पे सिर्फ नोटिस जारी होते हैं लेकिन अधिकारी माफिया के मुताविक रिपोर्ट पेश कर इस मामले का रफा दफाका देते हैं देखिए ये रिपोर्ट ख़दानों की गहराई कुवालियर में खनन माफिया के रसूक को बताने के लिए काफी है ये गहराई बताती है कि माफिया की होसले कितने बुलंद हैं खनन माफिया ने बेतर्टीब तरीके से धर्थी का सीना चीर कर खनन किया और इन ख़दानों को खुला छोड़ दिया ख़दाने इतनी गहरी हैं कि इनमें ट्रक की ट्रक समाझाएं ट्रकों के भी पर खच्ची ओड जाएंगे, इंसानों और जानवरों की बात तो छोड़ी दीजी, लेकिन प्रशासन इन माफियाओं के सामने नत्रमस्तक नज़र आ रहा है बिलोवा और शतापदी पुरा माइनिंग ब्लॉक में ऐसी खदाने हादसों को न्योता दे रही है वहीं अधिकारी सिर्फ नोटिस जारी कर अपनी ड्यूटी निभा रही है, जबकि ये खदाने अवैद रूप से संचालित हो रही है माफिया को राजरतिक संटक्षन खनिज अधिकारी भी माफिया के आगे बेबस माफिया के हिसाब से रिपोर्ट बना रहे अधिकारी डीम सीम से लेकर एन जीटी तक शिकायत कलेक्टर ने नोटिस जारी कर खदाने बंद करने को कहा तीन सो मीटर से जादा गहरी है खदाने खनिज विफाद के रिपोर्ट में सिर्फ सो मीटर दिखाई अब आप समझ गए होंगे कि खनिज माफिया की बैठ कितनी गहराई तक जब हमने माइनिंग अधिकारी प्रदीब भूरिया से बात की तो वो बात को घुमा फिरा कर टालते हुए नजर आए जैसा गहराई में उन लोगों ने आज के निज़ पेपर में दिया है उसमें लिखा हुआ है कि कुछ कम जादा हुआ है बट हमने जो जांच कराई है वो मीटर के हिसाब से कराई थी वही कलेक्टर रुचिका चोहान का कहरा है कि लगातार नोटिस दिये जा रही है और जाच चल रही है कारवाई के नाम पर अभी तक सिर्फ नोटिस ही नज़र आ रही है और जिस तरह का रवया अधिकारियों का है उससे अंदाजा तो यहीं लगाया जा सकता है कि कारवाई यहीं तक सीमित रहेगी क्योंकि इस पूरे खेल में राज़तिक संदक्षन के साथ साथ अधिकारियों की मिली भगत भी सामने आ रही है यहीं वजह है कि माफिया बेखौफ होकर परियावन और इंसानों की जान को खत्रे में डालने से संकोच भी नहीं कर रहे है अब देखना है कि प्रशासन सक्त कारवाई करेगा या फिर खनन माफिया ऐसे फलते फूलते रहेंगे तो देखा आपने कैसे खनन माफिया की मनमानी पूरे सिस्टम पर भारी पड़ गई है अब बात 36 गड़ के महासमुंद की करेंगे स्कूल खुल गया है जोर शोर से शाला उत्सौवी मनाया गया लेकिन यहां कई स्कूल ऐसे हैं जिनकी चछत ही नहीं है तो बिना चछत के स्कूलों में बच्चे आखिर पढ़ाई कैसे करेंगे देखिए ये रिपोर्ट बच्चे कहां बैठेंगे और कहां पढ़ेंगे बारिश और धूप से कैसे बचेंगे जिम्मेदारों ने ये चिंता नहीं की ना ही स्कूल की विक्र की और ना ही पढ़ाई के बारे में सोचा लेकिन गाउवालों का कलेजा पसीज गया उन्हें अपने बच्चों के भविश्य की चिंता सताई और फिर उन्होंने गाउं के ही एक घर के बरामदे में बच्चों को पढ़ाने का फैसला किया लेहाजा बच्चे स्कूल के बजाए दूसरों के घर में अपना भवेश्य सवार्णी की कोशिच में चुटे हुए है लोग हैं किसे कैसे कर रहे हैं पता नहीं अधिकारी लोग आभी नहीं रहे हैं कभी ठीकेदार ठीका लेया है लेकिन काम चलो नहीं कर रहे है बच्चे मजबूर हैं लेकिन प्रशासन मजबूर नहीं बलकि लापरवाह नदर आ रहा है तोकि ये अचानक नहीं हुआ है अब तक च्यों नहीं बनी च्छत ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है साथ से आठ महीने पहले ही तूट चुकी थी च्छत पानी टपटने के कारण खत को तोड़ा गया नई च्छत डालने के लिए तेका भी दिया गया पूरी गर्मी निकल गई च्छत नहीं बन पाई स्कूल खुर गए काम शुरूर नहीं हुआ अकेले मुर्वरी गाओं के बच्चे ही पदिशा नहीं है बंदली बाल में भी तस्वीरे कुछ ऐसी ही है यहाँ साल भर पहले ठेकिदार ने च्छत को तोड़ा लेकिन उसके मरमत के लिए दुबारा मुंकर नहीं देखा और मिडल स्कूल के बच्चे प्राइमरी स्कूल में बैठ कर पढ़ने को मज़़ूर है यह तो बधाल होती सिक्षा की महज कुस तस्वीरे है जिने देखकर आप अंडाजा लगा सकते हैं कि महात समुल दुजरे में शास्तन प्रशासन बच्चों की पढ़ाई के लिए कितना संजिता है और कुछ आखड़े भी देख लीजे कि आखिर ऐसे कितने स्कूल है जहां बच्चे पैटकर पढ़ाई भी नहीं कर सकते पधाल स्कूल प्रशासन गया भूल 518 सरकारे स्कूलों में मरम्मत का का 45 करोड़ों 52,96,000 रुफे जारी 333 स्कूलों का काम ही पूरा हुआ 185 स्कूलों में अभी भी चल रहा का अब सवाल सिर्फ इतना ही है कि जब काम चालू कराए तो अधिकारियों ने ये देखने कि जहमत क्यों नहीं उठाए कि काम हो रहा है या नहीं उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा कि बिना स्कूलों के बच्चे कहां पढ़ेंगे, बारिश की दिनों में कहां पैठेंगे या फिर ऐसे ही किसी के रहमो करम पर अपना भविश्य सवारनी की कोशिश करते रहेंगे सवाल कई हैं लेकिन जवाब यही है कि अधिकारी नौनी हालों के भविश्य को लेकर संजीदा नहीं है और यह जवाब खुद बदखाल स्कूलों की तस्वीर देती हैं विस्ताब न्यूज के लिए जशांस कि नायक की रिपूर्ट मज्य परेश के बढ़वानी में शिक्षा की हालत और भी बत्तर है यहां पढ़ने वाले छात्व हैं और पढ़ाने वाले शिक्षक भी हैं लेकिन पढ़ने के लिए कोई इमारत ही नहीं है हालात यह है कि बच्चे जोपड़ी में बैठकर पढ़ने को मजबूर है जी हाँ ये जोपड़ी देख रही है ये ना तो घर है ना ही किसी का ठिकाना बलकि ये है मध्यप्रदेश का सरकारी स्कूल चौक गयना लेकिन हकीकत यहीं है यहीं पर 25 से 30 बच्चे अपने भविश्य को रोशन करने का सपना लेकर आते हैं मध्यप्रदेश के बढ़वानी जिले का सबसे पिछड़ा इलागा का जाता है कि यहाँ पर सबसे पिछड़ा पन है यहाँ के लोग विक्सित नहीं हैं विकास नहीं कर पाते हैं शिक्षा से दूर हैं तमाम ऐसी विवस्थाओं से दूर हैं जो आधुनिक दोर के हिसाब से चल रही हो उसी तस्वीर को समझने और जानने के लिए हम पहुँचे हैं बढ़वानी जिले के पांसे मल के वन ग्राम खामगाट में खामगाट की यह तस्वीर जड़ा इस तस्वीर और गाउं को दिखाईए यह खामगाट वो गाउं हैं जहां पर सडक नहीं है शिक्षा नहीं है रोड ना होने के कारण जो स्वास्त सुविधाएं हैं वो गाउं को नहीं मिल पाती है ना च्छत है ना दीवार है और ना ही शिक्षा को बहतर करने वाला कोई साजो सामान है बश्चार लकणियों के सहारे खड़ीगे जोपड़ी ही बढ़वानी के आदिवासी अंचर में पहारी पर बसे खामगाट के बच्चों की किस्मत सवार रही 90 आदिवासी परिवारों के इस गाम में एक भी स्कूल भवन नहीं लहाजा जोपड़ी मही स्कूल लगाया जा रहा है बच्चों को पलाने वाले शिक्षक भी आववस्था से परिशान है सुविदाओं के नाम पर सिर्फ एक ब्लैक फोर्ड ही है इसके अलाबा कोई विवस्था नहीं है कई बार अधिकारियों तक बात पहुचाई गई लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई वही बच्चे भी चाहते हैं कि उनका स्कूल भी स्कूल की तरह तो हो जोइनिंग ली है फिर बच्चों को मतलब फिर साल बर तक हमने पढ़ाया अभी यह दूसरा साल हमारा चल रहा है और यहां की वेवस्ताइं जो बच्चों के जो सामगरी देती वह वेवस्तित नहीं रह पाती है कुछ नई चीजें लाते हैं तो साल बर चलनी पाती है रख आते हो चलिए हम और भी बच्चों से बातशीत करेंगे बिटा क्या नाम है आपका आरती कौन सी क्लास में हो दूसरी दूसरी में हो क्या पढ़ड़े थे अभी अनाराम रोजाना आते हो इस्कूल गाउं वाले परिशान है उन्हें अपने बच्चों की चिंता है लेकिन निवेदन आवेदन और धरना प्रदशन के बाद कोई सुनवाई नहीं होती ग्रामीड कहते हैं कि परिशानी केवल इतनी ही नहीं है गाउं के लिए सलक भी नहीं है जब बारिश होती है तो स्कूल ह नहीं लग पाता क्योंकि शिक्षक का गाउं आना नहीं हो पाता कि स्कूल के बार में समच्चा बहुत है तिस पैंटिस बच्चे हमारा पड़ा है और माट्र लोग ने जादी पाने बारिश हो जाता है तो तीन-चार किलमेटर पेदा लाते भी सरा बच्चा पड़ाने के पांच बरस का लंबा वक्त मुश्किल हालातों में बच्चे पढ़ने को मजबूर है लेकिन जब हमने अधिकारियों से बात की तो जवाब में सिर्फ मिला है आज श्वासन जोपड़ी में स्कूल ये तस्वीर ही काफी है जो खुद पूरे सिस्टम पर सवाल उठाती है शिक्षा को लेकर किये जा रहे दावों की हकीकत बताती है आखिर इन आदिवासी बच्चों का कसूर क्या है जो इन्हें एक जोपड़ी में बैठकर पढ़ाई करनी पड़ रही है क्या इन्हें बहतर शिक्षा का इधिकार नहीं है क्या ये भी अच्छे स्कूल में बैठकर पढ़ाई नहीं कर सकते ऐसे कई सवाल हैं और जवाब जिम्मदारों को जरूर देना होगा ये एक तस्वीर मध्यप्रदेश के आदिवासी इलाकों में अमुवन ऐसी 11 जोपडियां बनी हुए जिनमें सरकारी स्कूल बने हुए हैं जोपडियों में पढ़ाय जा रहा है हम प्रवेश उस्सों बना रहे हैं हम अरी सीम राईज स्कूल का निर्वान कर रहे हैं लेकिन क्या हम वो गाउं तक पहुँच पाते हैं क्या वो गाउं के बच्चों तक हम पहुँच पाते हैं जिनका जो शिक्षा से अभी तक दूर है विस्तार नीउस के लिए नजबुदिन शेख साथ जफर अश्रफी पढ़वानी है और अब बाद 36 गड़ की एक ऐसी पंचायत की करेंगे जिसकी पहचानी बच्चाचार से होने लगी है यहां कोई काम ऐसा नहीं है जो बच्चाचार की बेंटना चड़ा हो काग्जों में तो हर काम हुआ है लेकिन जनता आज भी सुधाओं के लिए तरस रही है देखिए बल्रामपूर की ग्राम पंचायत लहसुन पाठ का हाल यह है बल्रामपूर की ग्राम पंचायत लहसुन पाठ यहां के सरपंच और सचिव ने रश्टशार का ऐसा पाठ पड़ा कि लोग आज भी मूलवूद सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं जबकि कागजों में हर काम हो चुके हैं यहां की सडख ही देख लीजे कुछ महीनों पहले ही बनकर तयार हुई गिट्टी बाहर निकल कर ब्रश्टचार की कहानी कह रही है तो नाली निर्मान पर भी नज़र डाल लीजे यह काम कागजों में पूरे हो चुके हैं और राशी निकाल ली गई है रोड बना था देश चौविस का सुग्रीद हुआ था रोड वो लबबबग 6 मेना नहीं हुआ है उसका पूरा गिट्टी उट्टी जितना सेमेंट बन्ट सब उपर आ गया है अब ये धोड़ी देख लीज़ी गाउवालों की प्यास भुजाने के लिए यही जरिया है गाउं में करीब आठ धोड़ी है जिनकी मरमत के लिए 40-40 हजार रुपे निकाले गए लेकिन एक रुपे का काम इन पर नहीं हुआ हर योजना में बरिश्टाचार है पेमावास योजना के मकाम तो 5-5 साल से अधूरे है लोगों के पास छट नहीं है और हित्गराही गोहाल लगा-लगा कर परेशान है मेरा पापा का मकान है पान साल पजले बने हुआ है इसको ढ़ने के लिए बोलते हैं तो नहीं ढ़लाएगा इसे बोलता है पैसा नहीं ढलाया है जब भी बोलते हैं ढालो ढालो तो पैसानी दलाया है ये तो सिर्फ ब्रश्टचार की बानगी है अब ये बिल देख लीजे सरपंच और सचिव ने फोटो कॉपी मशीन समेत बागी सामगरी के नाम पर रुपए निकाली लेकिन आज तक मशीने और बागी सामान पंचायत पहुँची ही नहीं विस्तार नियूज ने जब ब्रश्टचार का मामला अधिकारियों तक पहुँचाया तो अब जाँच की बात कहीं जा रही है लेसुन पाट में सरपंच और सचिव की मनमानी सरकार की मनशा और ग्रामिनों की उम्मीदों पर पानी फिर रही है जिम्मेदार मलाई काट रहे हैं और जोनता मूलभूस विदाओं के लिए तरस रही है अब सवाल ये उठता है कि क्या प्रशासन के अरिकारी कारवाई करेंगे या फिर ब्रश्टचार का ये खेल यूँ ही बरस्तुर जारी रहेगा विस्तार न्यूज के लिए नंद राम कुश्वहा की रपोर्ट तो हमने आपको आपसे जुड़ी हुई खबरें दिखाई आपके मुद्दे उठाए आगे भी हमारी कोशिश रहेगी कि विस्तार विस्तार न्यूज में आपके मुद्दों आपकी खबरों को हम प्रमुक्ता से जगध हैं मुझे दीजिए इजाज़त आपसे होगी मुलाकात आपकी खबरों के साथ नमस्कार नमस्कार